नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं बबीता। पश्चिम बंगाल की राजनीति में बवाल मचा हुआ है। सत्तारूढ़ पार्टी टीएमसी में अंदरूनी कलह तेज हो गई है। पश्चिम बंगाल सरकार के मंत्री ने अब इस पर abhishek banerjee पर भी हमला बोला है, जिसके बाद पूरे मामले में mamata banerjee को आपातकालीन बैठक बुलानी पड़ी है। क्या है पूरा मामला, जानने के लिए देखिए हमारी रिपोर्ट। इतिहास गवाह है कि सत्ता के लिए भाई भाई के दुश्मन बन गए, जिसके बाद महाभारत हुई और कुछ ऐसा ही इस वक्त पश्चिम बंगाल में भी देखने को मिल रहा है, जहां सत्तारूढ़ टीएमसी में अंदरूनी कलह काफी तेजी से बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। सीएम mamata banerjee और उनके भतीजे abhishek banerjee के बीच भी अनबन की खबरें आ रही है। Prashant Kishor की कंपनी आई पैक संग भी तकरार जारी है। विवाद इतनी तेजी से बढ़ रहा है कि mamata banerjee को पूरे मामले में आपात बैठक बुलानी पड़ी है। लेकिन इस बैठक से पहले बंगाल सरकार के मंत्री ज्योतिप्रिय मल्लिक ने abhishek banerjee को दो टूक कह दिया है। दरअसल abhishek banerjee पर हमला बोलते हुए ज्योतिप्रिय मल्लिक ने कहा कि बंगाल में सिर्फ mamata banerjee ही उनकी नेता है और उन्हीं के चेहरे पर पिछले साल चुनाव जीता गया है। जो भी फैसला होगा उसमें mamata banerjee की मुहर लगनी जरूरी है। साथ ही ये भी जोर देकर कहा गया कि mamata banerjee के अलावा कोई दूसरा नेता उनकी पार्टी को मान्य नहीं है। अब ये बयान उस समय सामने आया है जब टीएमसी के अंदर ओल्ड बनाम यंग गार्ड की लड़ाई बढ़ती जा रही है। आपको बता दें कि जब से टीएमसी में वन पर्सन वन पोस्ट की मुहिम शुरू की गई है, पार्टी के अंदर की बगावत के सुर भी तेज होते जा रहे हैं। दरअसल एक तरफ जहां पार्टी के युवा नेता और Abhishek Banerjee one person one post मुहिम का पूरा समर्थन कर रहे हैं, तो वहीं सोशल मीडिया पर युवा नेताओं की तरफ से इस मुहिम को सफल बनाने का प्रयास भी किया जा रहा है। वहीं दूसरी तरफ देखें तो टीएमसी के कई ऐसे वरिष्ठ नेता हैं जिनको ये मुहिम रास नहीं आ रही है। वो इससे असहज महसूस कर रहे हैं क्योंकि उनके कई करीबियों की भूमिका पार्टी में सीमित कर दी गई है। वैसे विवाद ज्यादा इसलिए भी है क्योंकि बंगाल सरकार के मंत्री chandrima bhattacharya ने Prashant Kishor की कंपनी पर गंभीर आरोप लगाए हैं। उनकी तरफ से ये दावा किया गया है कि बिना उनकी इजाजत के उनके सोशल मीडिया अकाउंट से वन पर्सन वन पोस्ट को लेकर ट्वीट किए गए हैं। इस विवाद पर आईपैक ने साफ कर दिया है कि वो टीएमसी के किसी भी नेता के सोशल मीडिया अकाउंट को हैंडल नहीं कर रहे हैं।
साथ ही कंपनी की तरफ से ये भी कहा गया है कि पिछले साल विधानसभा चुनाव से पहले उनकी कंपनी ने टीएमसी की तरफ से जरूरी सोशल मीडिया के जरिए मुहिम चलाई थी, लेकिन चुनाव के बाद सभी अकाउंट और पासवर्ड पार्टी को सौंप दिए गए थे। बहरहाल इन सभी मुद्दों पर अब mamata banerjee ने मीटिंग बुलाई है, जिसमें कई मुद्दों पर बहस देखने को भी मिली है। Prashant Kishor संग हुई अनबन पर बात होगी तो साथ ही abhishek banerjee के मुद्दों पर भी मंथन किया जाएगा, जिसके बाद पार्टी की तरफ से आगे की रणनीति बनाई जाएगी। अब देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।